What the tech is going on friends, मेरा नाम है विक IndiCoder की तरफ से और आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। और 2020 के नवंबर के महीने में मैंने अपने चैनल पे बहुत ही सारे iPad Air 4 के ऊपर वीडियोस डाले थे और एक्चुअली आप लोगों ने उनमें काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिया था, तो thank you for that. और अगर आप देखोगे मेरे चैनल के, अगर आप एक पुराने फॉलोअर हो then आपको पता ही होगा कि मैंने आज तक मेरे चैनल पे बहुत ही सारे लैपटॉप्स का भी रिव्यू डाला है। लेकिन आज इस वीडियो में दोस्तों मैं एक एज ओल्ड क्वेश्चन का आंसर देने जा रहा हूँ कि आपको क्या लेना चाहिए, एक iPad या फिर एक लैपटॉप। डजेंट मैटर कि अगर आप एक स्टूडेंट हो या फिर एक जनरल कंज्यूमर हो। इस वीडियो को दोस्तों मैंने बहुत ही सारे कैटेगरी में डिवाइड किया है ताकि आपको आपका आंसर मिल जाए। तो पूरा वीडियो को देखना एकदम शुरू से लेके अंत तक, सारे पॉइंट्स दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक को भी स्किप मत करना। और दोस्तों याद करा देता हूँ कि अगर आप लैपटॉप खरीदना चाहते हो या फिर iPad खरीदना चाहते हो, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप उन्हीं लिंक से परचेस करोगे then मुझे थोड़ा बहुत हेल्प मिल जाएगा। मैं भी चाहता हूँ कि अपने सेटअप को बेहतर करूँ, लाइटिंग वगैरह बेटर करूँ, क्वालिटी बेटर करूँ, तो उसके लिए आपकी सपोर्ट की ज़रूरत है। That's up to you, no pressure. और अगर चैनल पे नए आए हैं तो डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। और अगर पहले से ही कर दिया है then thank you. तो फर्स्ट पॉइंट डेफिनेटली रहेगा दोस्तों प्राइस। प्राइस ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है एक्चुअली, और ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका बजट कितना है। लेकिन अगर प्राइसिंग के बारे में बात करें then both iPad और लैपटॉप आपको अंडर 30K से मिलना स्टार्ट हो जाएगा और 1 लाख के ऊपर तक आपको मिल जाएगा। जो बेस iPad होते हैं, iPad 7 generation around आपको 27-28K में मिल जाएगा और जो iPad 8 generation है वो अराउंड 30K में आपको मिल जाएगा। तो बजट दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है और अपने बजट के अकॉर्डिंग मैं जो पॉइंट्स को बताने जा रहा हूं उनको फॉलो कीजिए। तो बात करते हैं कॉम्पैक्टनेस के बारे में कि क्या ज़्यादा पोर्टेबल है, ज़्यादा कंफर्टेबल है। तो ये तो एक बच्चा भी आंसर दे पाएगा कि iPads are way more comfortable than laptops. और क्यों ना हो दोस्तों, ये बहुत ही स्मॉल होते हैं, कॉम्पैक्ट होते हैं, ईजिली आप इनको कैरी कर सकते हैं, एक हाथ में लेके घूम सकते हो। इवन अगर आप एक iPad के ऊपर एक पूरा कवर भी लगा दोगे then फिर भी वो लैपटॉप से हल्का ही होगा। तो ईजिली आप इसको बैग में डाल सकते हो, लेके घूम सकते हो। लेकिन अगर आपके लिए बैग में डालना कोई ज़्यादा इशू नहीं है because बहुत सारे लोग लैपटॉप्स को भी बैग में डालते हैं। फिर भी दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान रखना होगा कि आप लिटरली खड़े होकर एक iPad को यूज़ कर सकते हो, लेकिन आप खड़े होकर एक लैपटॉप को यूज़ कर सकते हो या नहीं, well that would need some skills, लेकिन वो बहुत ही मुश्किल होगा। इवन दोस्तों अगर आप एक लैपटॉप को यूज़ करना चाहते हो then आपको किसी भी सरफेस में रखना होगा, उसको खोलना होगा, उसके बाद सरफेस में रखना होगा या फिर आपके गोद में रखना होगा। लेकिन iPad में वैसे कोई झंझट ही नहीं है, आप ईजिली हाथ में ही बस इसको पकड़ के यूज़ कर सकते हो। तो कॉम्पैक्टनेस के बारे में डेफिनेटली iPad ही आगे रहेगा। अब दोस्तों बात करते हैं मूवी, एंटरटेनमेंट पर्पस या फिर नॉर्मल ब्राउजिंग, सोशल मीडिया। अब देखिए सोशल मीडिया और नॉर्मल ब्राउजिंग के लिए तो आजकल कोई भी डिवाइस सही होगा, इवन आपका स्मार्टफोन भी सही होगा उसके लिए।
But when it comes to movies, जब आप मूवीज देखना चाहते हो then display बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और दोस्तों जो बजट लैपटॉप्स होते हैं, इवन मिड रेंज लैपटॉप जो कि 50K में आते हैं, उनका भी डिस्प्ले दोस्तों बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड नहीं होता है। इवन अगर आपको कलर्स ठीक ठाक मिल भी जाएंगे then viewing angles will be terrible. बस हल्का सा टिल्ट करोगे लैपटॉप को then एकदम लाइक आप कुछ और ही देखोगे, आपको ऐसा लगेगा कलर्स बिल्कुल वॉश्ड आउट हो जाते हैं। लेकिन iPad में आपको मिलते हैं रेटिना LCD display, जिसकी क्वालिटी दोस्तों किसी भी लैपटॉप की इस रेंज से बहुत ही बहुत ही ज़्यादा बेटर होती है। और व्यूइंग एंगल्स को लेके दोस्तों आपको iPad में कभी भी कोई भी परेशानी नहीं होगी। The displays are really good on an iPad. और दोस्तों सिर्फ उतना ही नहीं, अगर मैं स्पीकर्स के बारे में बात करूँ then iPad के स्पीकर लैपटॉप से कहीं ज़्यादा बेटर होते हैं। मैक्सिमम लैपटॉप्स में बॉटम फायरिंग स्पीकर्स आपको मिलता है, तो किसी भी सरफेस में रखने के बाद साउंड ब्लॉक हो जाता है, लेकिन iPad में वैसा कोई प्रॉब्लम ही आपको नहीं होगा। लैपटॉप के डिस्प्ले में आपको बस एक ही एडवांटेज मिलेगा कि उसका डिस्प्ले बड़ा होगा, बिगर होगा। iPad में डिस्प्ले थोड़ा सा छोटा होगा, बट बाकी सारे पॉइंट्स में फॉर मल्टीमीडिया पर्पस iPad ही आगे रहेगा। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं स्टोरेज को लेके। तो अगर आप मूवीज जो है या फिर जो वेब सीरीज है इनको ऑनलाइन देखते हो, जो OTT platforms है उनके थ्रू स्ट्रीम करते हो, तब आपको स्टोरेज को लेके कोई भी परेशानी नहीं होगी। लेकिन अगर आप नेटिवली ऑफलाइन देखते हो then दोस्तों स्टोरेज आपके लिए एक परेशानी हो सकती है, because base iPad में जो आपको स्टोरेज मिलता है वो है सिर्फ 32 GB, जो कि मेरा iPad Air में है उसमें है 64 GB, maximum आपको 128 GB ऐसा मिल जाएगा। तो स्टोरेज दोस्तों एक इशू आपके लिए हो सकता है, तो ये आपको ध्यान रखना होगा। अगर आप एक दो मूवी रखना चाहते हैं iPad में then हो जाएगा, बट अगर आप 10-15 मूवीज एक साथ iPad में रख के देखना चाहते हैं then बहुत ही परेशानी होगी। अगर आप एक ऐसे ही व्यक्ति हो then आपको एक लैपटॉप ही लेना चाहिए। अब स्टोरेज के बाद आ जाता है दोस्तों डेटा शेयरिंग या फिर डाउनलोडिंग में, और यहाँ पर दोस्तों लैपटॉप्स बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबल होते हैं। आप इजीली किसी भी साइट से जाके डाउनलोड कर सकते हो। ऑल्दो मैं पायरेसी को सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, बस फॉर एन एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ। आप इजीली लैपटॉप में डाउनलोड वगैरह कर सकते हो, टॉरेंट से जाके डाउनलोड कर सकते हो, जो कि iPad में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा। बाय the way बता देता हूँ, गूगल ड्राइव से आप iPad में डाउनलोड कर सकते हो, टेलीग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हो, बट जो बहुत सारे वेबसाइट्स होते हैं वहाँ से जाके डाउनलोड करना एक iPad में ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल होता है। और डेटा शेयरिंग के बारे में बात करूँ then easily आप USB drive से कॉपी कर सकते हो PC में, लेकिन iPad में वो बहुत ही प्रॉब्लम होगा। अगर आपके पास लेटेस्ट जनरेशन iPad है जैसे कि मेरे पास है, तो अगर आपके पास कोई भी डुअल पेन ड्राइव है then easily आप यहाँ पर डेटा को ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन अगर आपके पास पुराना जनरेशन वाला iPad है या फिर आप एक बजट आईपैड लेना चाहते हो then वहाँ पर आपको मिलेगा लाइटनिंग पोर्ट, और लाइटनिंग पोर्ट वाले USB drives दोस्तों बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं। तो ये आपको ध्यान रखना होगा कि अगर आप बहुत सारे ऑफलाइन पायरेसी में एक्सचेंज करते हो, डेटा ट्रांसफ़र करते हो, then laptop will be a better option for you. अब दोस्तों बात करते हैं वीडियो कॉलिंग, ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस या फिर ऑनलाइन क्लासेस, इनके बारे में। तो यहाँ पर दोस्तों जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी वो है फ्रंट कैमरा। और किसी भी लैपटॉप में राइट now 50K से 60K में भी जो फ्रंट कैमरा मिलता है वो बहुत ही बहुत ही खराब क्वालिटी का होता है। लेकिन अगर आप एक बेस आईपैड खरीदते हो 7th या 8th generation वाला, वहां पर आपको अराउंड 1.2 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिल जाएगा, लेकिन उसकी क्वालिटी भी उन लैपटॉप के फ्रंट कैमरा से बहुत ही ज़्यादा बेटर होती है। तो फॉर ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंस मैं आईपैड को ही ज़्यादा प्रेफर करूंगा। और दोस्तों रही चीज़ अगर ऑनलाइन बुक्स पढ़ने की बात हो या फिर PDF documents, iPads are just fine, even better, because यहाँ पर आपको काइंड ऑफ एक बुक लाइक एक्सपीरियंस मिलेगा जो कि आपको लैपटॉप में नहीं मिलेगा। इवन दोस्तों अगर आप मार्कअप करना चाहते हो या फिर एनोटेटिंग करना चाहते हो, यहाँ से कॉपी करके नोट्स लेना चाहते हो, then फिर भी आईपैड बहुत ही ज़्यादा एक बेटर ऑप्शन रहेगा लैपटॉप के कंपैरिजन पे। तो अगर ये सब आपका पर्पस है then iPads are just fine and even an better option. अब बात करते हैं प्रोग्रामिंग, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के बारे में, और यहाँ पर तो कोई आर्गुमेंट ही नहीं है। अगर आप प्रोग्रामिंग करना चाहते हो, वेब डेवलपमेंट, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, आपको एक लैपटॉप लेना चाहिए। आईपैड में भी आजकल हो जाता है हल्का फुल्का कोडिंग, बट एकदम ही बहुत ही बहुत ही पीछे है, माइल्स बिहाइंड। तो अगर आप ये सब करना चाहते हो then आपको एक लैपटॉप ही लेना चाहिए। अब थोड़े से मिड लेवल के काम में आ जाते हैं, suppose Microsoft Word, Excel, PowerPoint files. तो देखिए ये आप आईपैड में भी कर सकते हैं, लैपटॉप में भी कर सकते हैं, लेकिन लैपटॉप में क्या होता है कि आपको पायरेटेड विंडोज मिल जाता है। अगेन पायरेसी को मैं सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ, बस एग्जाम्पल दे रहा हूँ। आईपैड में भी आपको मिल सकता है पायरेटेड सॉफ्टवेयर अगर आप चाहे तो, बट बहुत ही वो मुश्किल होता है और बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है because iPads are really expensive. तो अगर आप सपोज आप पैसे भी दे रहे हो फिर भी दोस्तों जो ऐप्स है आईपैड के लिए फॉर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, वो उतना ज़्यादा फ्लेक्सिबल या फिर ऑप्टिमाइज नहीं है। तो अगर ये सब काम आप हैवी लेवल में करना चाहते हो then आपको एक लैपटॉप ही लेना चाहिए। लेकिन अगर आप एक मिड लेवल के हो, बस नॉर्मल स्प्रेडशीट बनाओगे, normal power point file create करोगे, नॉर्मल वर्ड डॉक्यूमेंट बनाओगे, then iPad से आप कम चला सकते हो। मैं पर्सनली गूगल के डॉक शीट्स ये सब प्लेटफॉर्म यूज़ करता हूँ जो कि बिल्कुल फ्री होते हैं, तो आप उनको आईपैड में भी यूज़ कर सकते हो। सेम फाइल को आप अपने पीसी या फिर दूसरे स्मार्टफोन में भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं पर्सनली गूगल का प्लेटफॉर्म यूज़ करता हूँ। अब यहाँ पर दोस्तों एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, कीबोर्ड। सारे लैपटॉप में आपको एक डेडिकेटेड कीबोर्ड मिल जाएगा, डेफिनेटली उसका एक्सपीरियंस बहुत ही ज़्यादा स्मूथ और बेटर होता है।
बट अगर मैं ऑनेस्टली बात करूँ then I am just fine with the on screen keyboard on an iPad। मैं ईजिली iPad के ऑन स्क्रीन कीबोर्ड में टाइप कर सकता हूँ, maybe not as fast as a dedicated keyboard, लेकिन दोस्तों मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता है यहाँ पर। इवन मैं जो फुल वीडियो का स्क्रिप्ट है अपने iPad में ही टाइप करता हूँ, ईजिली मैं टाइप कर लेता हूँ, मुझे कोई भी इशूज़ नहीं होता है। तो यस, अगर आप नॉर्मल स्क्रिप्टिंग डॉक्यूमेंट्स टाइप करना चाहते हो ऑन स्क्रीन कीबोर्ड से आप टाइप कर सकते हो अगर आपको थोड़ा सा प्रैक्टिस मिल जाए तो। अब बात करते हैं थोड़े से और प्रोफेशनल लेवल के काम में, जैसे कि फोटो एडिटिंग या फिर वीडियो एडिटिंग। तो सबसे पहले फोटो एडिटिंग को लेकर बात करते हैं। तो अगर आप पोर्ट्रेट फोटो एडिट्स करना चाहते हो या फिर जो फोटोग्राफी होते हैं उनको एडिट करना चाहते हो then iPads will be really good. क्यों मैं आपको बताता हूँ, because portraits बोले या फिर फोटोग्राफी बोलिए, इनमें कलर्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जो कि मैंने पहले भी बोला कि इस सेगमेंट के किसी भी लैपटॉप में 50K 60K के किसी भी लैपटॉप में जो डिस्प्ले की जो NTSC colour gamut होती है वो बहुत ही कम होती है, तो कलर्स आपको एक्यूरेट नहीं मिलते हैं। लेकिन iPad में कलर्स बहुत ही ज़्यादा आपको एक्यूरेट मिलेंगे एंड इवन ऐसे चीज़ों को एडिट करना iPad में ही बेटर होगा, because iPad में भी आपको बहुत सारे फ्री ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि Lightroom है या फिर Snapseed है। These apps are just fine. तो अगर आप पोर्ट्रेट या फिर फोटोग्राफी एडिट करना चाहते हो iPad ही आपके लिए एक बेटर ऑप्शन होगा इन my opinion. लेकिन अगर आप हेवी लेवल का फोटो एडिटिंग करना चाहते हो, जो मैनिपुलेटिव वर्क होते हैं, सुपर इम्पोज, पोस्टर डिजाइनिंग, जो कि बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड होता है, जहाँ पर बहुत सारे लेयर्स का काम होता है, then उन चीज़ों के लिए दोस्तों मैं लैपटॉप को ही प्रेफर करूंगा। बट एक महंगा लैपटॉप लेना ही बेटर ऑप्शन होगा, because जो लो लेवल के लैपटॉप होंगे ना वो बहुत ज़्यादा लेयर्स को हैंडल नहीं कर पाएंगे। अगर वीडियो एडिटिंग के बारे में बात करूँ then अगर आप एक नॉर्मल वीडियो एडिट करना चाहते हो या फिर करेंटली आप जो वीडियो देख रहे हो ऐसे वीडियोस को एडिट करना चाहते हो, iPad के लिए बहुत ही एक अच्छा पेड सॉफ्टवेयर है जिसका नाम है लूमा फ्यूजन। बिल्कुल रिलायबल है, आप उसको लाइफ टाइम परचेज कर सकते हो, ज़्यादा महंगा भी नहीं है। लेकिन अगर आप एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड प्रोजेक्ट में हो जहां पर बहुत सारे लेयर्स है, इफेक्ट्स है, टेक्स्ट है, बिग टाइमलाइन, then मैं लैपटॉप को ही सजेस्ट करूंगा और महंगा लैपटॉप ही लेना प्रेफरेबल होगा यहाँ पर। अब वीडियो एडिटिंग में दोस्तों और एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, वो है रेंडर टाइम्स। अगर आप एक बजट लैपटॉप लोगे then render times will be really slow, बहुत ही टाइम लगेगा एक वीडियो को रेंडर होने में। इवन आपका जो टाइमलाइन है वो भी आपको लगेगा कि लाइक लैग हो रहा है, क्रैश हो रहा है। लेकिन अगर आप एक बजट iPad लेते हो वहां पर भी आप 4K video editing कर सकते हो। इवन iPad जो 8 जनरेशन है 30K में, वो भी 4K video को हैंडलिंग कर सकता है। और जो रेंडर टाइम्स है वो तो मतलब बहुत ही बहुत ही आगे है लैपटॉप के कंपैरिजन पे। तो ये पॉइंट को आप ध्यान रखना। अगर आप कॉम्प्लिकेटेड वीडियो एडिट करना चाहते हो then laptop, लेकिन अगर आप एक नॉर्मल जनरल वीडियो एडिट करना चाहते हो iPads are really great for that. Finally बात करते हैं दोस्तों डिजिटल ड्राइंग के बारे में, आर्ट के बारे में, और यहाँ पर दोस्तों मैं डेफिनेटली iPad को सजेस्ट करूंगा। नंबर 1 डेफिनेटली वो कलर एक्यूरेट डिस्प्ले, और नंबर 2 दोस्तों iPad में आपको एक डेडिकेटेड टच स्क्रीन मिलता है जो कि आपको लैपटॉप में नहीं मिलेगा। हाँ, कुछ टच स्क्रीन लैपटॉप्स है लेकिन उनमें जो प्रोसेसर है या फिर दूसरी चीज़ें हैं वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ मिल जाता है। और विंडोज़ में जो पेन सपोर्ट है वो ठीक ठाक है, लेकिन iPad में जो एप्पल पेंसिल सपोर्ट है वो बहुत ही ज़्यादा आगे है। हाँ, एप्पल पेंसिल आपको अलग से परचेस करना होता है जो कि अराउंड 10,000 रुपीज़ का मिलता है, लेकिन जो आउटपुट है उससे जो आउटकम आपको मिलेगा वो बहुत ही ज़्यादा शानदार है। ऐप्स लाइक प्रोक्रिएट, जो लेवल की क्रिएटिविटी आप कर सकते हो iPad के through that pencil and app, वो बहुत ही बहुत ही शानदार बात है। तो अगर आप डिजिटल ड्राइंग करना चाहते हो, आर्ट बनाना चाहते हो, then iPad should be your choice. तो दोस्तों यही थे मेरे पॉइंट्स। I hope कि आपको आपका आंसर मिल गया होगा। अगर नहीं मिला है then फिर से पॉइंट्स को रिपीट कीजिए, आप अपनी प्रायोरिटी को देखिए और उसके हिसाब से एक प्रोडक्ट को पिकअप कर लीजिए। सिंपल वर्ड्स में अगर आप नॉर्मल काम करना चाहते हो, वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो, नॉर्मल फोटो पोर्ट्रेट एडिटिंग करना चाहते हो, मीडिया कंजम्पशन करना चाहते हो, फिल्म देखना चाहते हो, मूवी देखना चाहते हो, iPads are really great for that. लेकिन अगर आप एक हाई लेवल का वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो या फिर हाई लेवल के मैनिपुलेटिव वर्क करना चाहते हो then आपको लैपटॉप लेना चाहिए। और अगर आप प्रोग्रामिंग करना चाहते हो then definitely आपको एक लैपटॉप ही लेना चाहिए। और फाइनली दोस्तों और एक चीज़ को मैं मेंशन कर देता हूँ, वो है battery life. Battery life on iPads are like really really monster. Easily आपको 8 घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिल जाएगा और मैक्सिमम लैपटॉप में आपको 5 से 6 घंटे का ही बैटरी बैकअप मिलेगा। बहुत अच्छा अगर लैपटॉप मिलता है then 8 घंटा आपको शायद मिल जाएगा। बट बैटरी लाइफ के बारे में दोस्तों डेफिनेटली iPads ही आगे रहते हैं। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों कमेंट करना ना भूलिए। वीडियो अच्छा लगे तो डेफिनेटली लाइक कीजिए। तो आपका दिन शुभ रहे, मिलता है अगले वीडियो में, एंड पीस।